गुड मॉर्निंग चिल्डरन वेलकम टू बैक मैं चैनल चैम ग्रोन अप और आज का जो हमारे टोपिक है यूज ओप दिस एट दैट आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ दिस और दैट वाट इस दैट तो दिस होता है निया और दैट होता है फर सबसे पहले हम बात करेंगे दिस दिस वर्ड इस यूज बनाने के लिए हम वहाँ पर दिस का यूज करते है और या थिंग सिंगलर हो Heil water इस यह हैं एक कार यह हैं अंद बात करते हैं कि दिस का यूज कहां कब और कैसे करना है तो दिस का यूज सिंगलर तिंग के करते हैं और दिसका यूज जो वस्तू या थिंक हमारे पास होती है उसके लिए दिसका यूज करते हैं लाइक दिस एन एपल यह एक सेव है तो इसी तरह हमें दिसका यूज करना है अब भी हम आगे और सेंटेंस को रीड करेंगे आप स्कीन पर देखिए और मेरे साथ में स्पीक कीजिए अब हम बात करेंगे कि that क्या है और that का यूज कहां करते हैं तो that that word is used for the thing or person which is for from us and should be in singular form जो हमसे दूर होता है उन सेंटेंस को बनाने के लिए वहाँ पर that का यूज करते हैं लाइक जैसे हमसे अगर कोई वस्तू दूर है like kite तो हम उसके लिए बोलेंगे that is a kite मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ that that word is used for the thing or person which is for from us and should be in singular form for example that is a chair और जैसे कि आप अभी पिक्चर में देखी रहे हैं कि that is a rainbow और बोल पास में है तो this is a bowl यनि कि पास के लिए हमें this का यूज करना है और दूर के लिए हमें that का यूज करना है अब आपको screen पे देखना है और मेरे साथ में speak करना है are you ready? this is a globe and that is a sun because sun दूर है इसलिए यहाँ पर मैंने that का यूज किया and this is a globe and that is a sun this is a tree and that is a star this is a tree and that is a star this is a pillow and that is a duck this is a muck and that is a moon this is a cloud and that is a hut this is a fan and that is a hat I hope अभी आपने वीडियो को तो है बहुत ही ध्यान से देखा होगा और मेरे साथ में speak किया होगा आपको समझा गया होगा मैं फिर से repeat कर देती हूँ कि this का use जो है हम pass वाली वस्तू के लिए करते हैं और that का use हम दूर वाली वस्तू के लिए करते हैं तो आप अपना ऐसे revise कीजिए और वीडियो को फिर से देखिए और मेरे साथ में speak कीजिए आज के लिए इतना है Bye children Thank you